महोबा व्यापार प्रतिनिधि मंडल द्वारा प्राचीन पार्क नेहरू का गेट खुलवाने और साफ सफाई व्यवस्था के लिए मदन सागर तालाब की जलकुंभी साफ करने के लिए जिला प्रशासन को एक ज्ञापन सौंपा गया। ज्ञापन के माध्यम से मांग की गई कि शहर का प्राचीन नेहरू पार्क का गेट खोल दिया जाए। गेट बंद होने के चलते सवेरे घूमने और टहलने वाले बुजुर्ग व आम जनमानस बंद गेट देखकर लौट जाते हैं। इसके अलावा मदन सागर तालाब से महोबा शहर की खासी आबादी को पेयजल सप्लाई किया जाता है, लेकिन जलकुंभी अधिक होने के चलते मदन सागर तालाब का पानी काफ़ी दूषित हो रहा है। इस जलकुंभी की सफाई जल्द से जल्द करवाने की बात भी ज्ञापन के माध्यम से कही गई है।
हम लोग आए थे महोबा जिलाधिकारी महोदय के लिए ज्ञापन लेके कि महोबा में चारों तालाब हैं। चारों तालाबों में इतनी भयानक जलकुंभी भरी हुई है जिससे उसका पानी भी खराब हो रहा। सबसे बड़ी समस्या ये है कि जो मदन सागर तालाब है, जिसका हम नगर भर में पानी घरों में जाता है, उस पानी में इतनी जलकुंभी है, दूषित पानी है, बदबूदार पानी है। तो हम लोग चाहते हैं करोड़ों रुपए की लागत से जो मशीन महोबा में आई थी, सत्येंद्र कुमार जी जिलाधिकारी महोदय ने मंगाई थी, उसका सदुपयोग हो और जलकुंभी की सफाई हो। और दूसरा ये है नेहरू पार्क, महोबा में बीच में नेहरू पार्क है सिटी के बीच में, जिसमें सुबह शाम सब लोग जा सकते हैं, घूमने जा सकते हैं, बुजुर्ग लोग जा सकते हैं मॉर्निंग वॉक के लिए, शाम को बच्चे भी जा सकते हैं खेलने वेलने, तो उसका भी जीर्णोद्धार हो, क्योंकि वो भी बंद पड़ा है, ताले पड़े हैं, लाइटें भी सब बंद हैं और पूरी व्यवस्था गड़बड़ है, जबकि वहाँ इस समय कंडे अंडे पाते जा रहे हैं।
लाइटें भी फ्यूज हैं।
और जब सबसे बड़ा पार्क है महोबा का नेहरू पार्क, तो ये समस्या सुलभ होना चाहिए इसकी।
जानवर घूम रहे।
और क्या मांगे हैं?
बस केवल हमारी यही मांगे थी।
अभी तो दो ही पूरी हो जाए।
हम लोग व्यापार मंडल से हैं, उत्तर प्रदेश उद्योग व्यापार प्रतिनिधिमंडल का मैं प्रदेश संगठन मंत्री हूँ और हमारे जिलाध्यक्ष कमाल भाई हैं और मैं कमलेश सोनी।
बातों को लेकर आप लोगों के द्वारा ज्ञापन दिया गया है जिलाधिकारी।
जिलाधिकारी जी को ज्ञापन, मेरा नाम शेख अफजल है। जिलाधिकारी जी को ज्ञापन दिया गया है नेहरू पार्क के विषय में। महोबा में एक इकलौता पार्क है जो बीचों बीच शहर के बना हुआ है, नेहरू पार्क। उस पर भी ताला लगा हुआ है। हम लोग सुबह के टाइम टहलने जाते हैं और ताला लगा होता है, वापस आ जाते हैं। कई बार प्रयास किया और महोबा में भ्रष्टाचारी की इतनी बड़ी मिसाल आपके सामने मदन सागर है, जो करोड़ों रुपए खर्चा करके वहाँ पे सुंदरीकरण कराया गया। वह सुंदरीकरण आप खुद जाके देखेंगे तो आप वहाँ खड़े होना पसंद नहीं करेंगे। जलकुंभी के लिए करोड़ों रुपए की मशीनें मंगाई गई हैं, मगर कोई मशीन वहाँ पे ना चल रही है ना कुछ है, और जलकुंभी उससे ज़्यादा हो गई है। बस यही है डीएम साहब से कि वहाँ पे हमारा जो सुंदरीकरण कराना चाहते थे वो सुंदरीकरण हो जाए और हमारा नेहरू पार्क फिर से चालू हो जाए।
किस चीज़ के बैनर तले आप लोगों के द्वारा?
हम व्यापार मंडल, शेख अफजल जिला अध्यक्ष, मोबाइल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स।